मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम व्याकरण में नया टॉपिक शुरू करते हैं, अनेकार्थी और वाक्यांश। अनेकार्थक शब्द। अनेकार्थक शब्द जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? अनेकार्थक शब्द, जैसे द्विज। द्विज का अर्थ क्या होता है? चंद्रमा भी होता है, दांत भी होता है, पक्षी भी होता है, ब्राह्मण भी होता है। चंद्रमा, द्विज का अर्थ होता है दो बार जन्म लेने वाला। जैसे द्विज चंद्रमा, ग्रहण लगने के बाद दोबारा दोबारा उभर के आता है तो उसे भी क्या कहते हैं? द्विज कहते हैं। दांत, एक बार दूध के दांत आते हैं, फिर वो टूट जाते हैं तो दोबारा दांत आते हैं, इसलिए उनको क्या कहते हैं? द्विज कहते हैं। पक्षी एक बार अंडे से बाहर निकलता है तो उसे भी क्या कहते हैं? द्विज कहते हैं। अंडे के रूप में जन्म लेता है, फिर अंडे के बाहर आता है पक्षी बनकर तो द्विज होगा ब्राह्मण जन्म लेने के बाद उसे क्या पहनाया जाता है? जनेऊ। जब वो जनेऊ धारण करता है तो उसका दूसरा जन्म होता है तो इसलिए उसे द्विज कहते हैं। जलज, जल का अर्थ होता है पानी, जय का अर्थ होता है उत्पन्न होने वाला, पानी में उत्पन्न होने वाला। जैसे कमल कमल क्या होता है? पानी में उत्पन्न। मोती भी कहाँ रहता है? पानी में रहता है। जब मोती पानी में होता है तभी तो चमक आती है। और मछली भी कहाँ कहाँ जीवित रहती है? पानी में रहती है। भाई जल में ही विचरण करती है मछली। शंख भी पानी में ही बड़ा होता है। तो इसलिए जलज के कितने अर्थ हो गए? कमल, मोती, मछली, शंख और द्विज के चंद्रमा, दांत, पक्षी, ब्राह्मण। अनेकार्थक शब्द की परिभाषा है, जिन शब्दों में के एक से अधिक अर्थ होते हैं, उन्हें अनाकार, अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। अनेकार्थक शब्द अंक। अंक को क्या कहते हैं? गिनती भी, नाटक का एक भाग, चिन्ह, गोद। अंबर, वस्त्र, आकाश, अंतरिक्ष, एक सुगंधित पदार्थ। अक्षर, वर्ण, शिव, अक्षर। अक्षर करता था जिस कभी नष्ट ना हो, जो कभी नष्ट न होने वाला। वर्ण, शिव, ब्रह्मा, मोक्ष, सत्य, स्वर, व्यंजन। अज, बकरा, ब्रह्मा, विष्णु, शिव, दशरथ के पिता, कामदेव, चंद्रमा, मेष राशि। अर्थ, धन, ऐश्वर्य, मतलब, प्रयोजन, हेतु, व्याख्या, कारण। अरुण, सूर्य का सारथी, प्रभात का सूर्य, लाल होता है जब हम उसे क्या कहते हैं? अरुण। हल्का, लाल रंग। उत्तर उत्तर दिशा, जवाब, कोई क्वेश्चन पूछता है उसका आप आंसर देते हो, वो क्या होता है? उत्तर। बाद, ऊपर वाला, पिछला, एक काव्य अलंकार। और योजक शब्द तथा दूसरा अधिक। कनक, धतूरा, सोना, गेहूँ, पलाश। जैसे मैंने एट्थ क्लास में आपको अलंकार पढ़ाए थे, कनक कनक ते सोगुनी, मादकता अधिकाय, या खाए बोराए, वा खाए, वा पाए बोराए। तो ऐसे ही कनक के कितने अर्थ हो गए? धतूरा, सोना, गेहूँ, पलाश। कर, हाथ, किरण, टैक्स, हाथी की सूंड, ओला। करण, कान, कुंती का पहला पुत्र, पतवार। कल, बीता कल, आने वाला दिन, चैन। मशीन, सुंदर, मधुर, युक्ति। काम, कार्य, कामदेव, मतलब, प्रयोजन, लालसा, लाभ। गो, गाय, इंद्रिय, पृथ्वी, वाणी, माता, रश्मि। किरण, सरस्वती, धरती, दिशा। घट, शरीर, घड़ा, कम, घट जाना, हृदय, ये सब क्या है? घट के अनेकार्थी शब्द। अभी गर्मी चल रही है तो आप घड़े में से ठंडा पानी पीते होंगे, तो ये सब क्या है? अनेकार्थी शब्द है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अपनी बात को कम से कम शब्दों में कहना कला माना जाता है। इसके लिए ऐसे शब्द होते हैं जो अनेक शब्दों के स्थान पर आते हैं। अपनी बात को कम से कम शब्दों में दूसरों को समझाना एक कला मानी जाती है और ऐसे शब्द होते हैं जो अनेक शब्दों के स्थान पर आते हैं। इन्हें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या वाक्यांशबोधक शब्द कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या वाक्यांशबोधक शब्द कहते हैं। जैसे अनेक शब्द जो करने योग्य न हो, जो कार्य करने योग्य न हो, एक शब्द क्या बनेगा? अकरणीय। जैसे जो करने योग्य न हो, जो कार्य करने के योग्य न हो, उसे क्या कहेंगे? उसका एक शब्द क्या बन गया? अकरणीय। जो काम न करे, जो व्यक्ति काम नहीं करता हो, निठल्ला रहता हो, तो उसे हम क्या कहेंगे? अकर्मणीय। जहां जाया न जा सके, जहां जाना बहुत कठिन हो, उसे हम क्या कहेंगे? अगम्य। बड़ा भाई अग्रज। जिसका कोई शत्रु न हो, अजात शत्रु। जिस पर जय नहीं न पाई जा सके, जिसको विजय नहीं किया जा सके, अजय। जिसका दमन न किया जा सके, जिसको नष्ट न किया जा सके, अदम्य। जिसका कोई नाथ स्वामी न हो, अनाथ। जिसे किसी भी स्थिति में टाला न जा सके, अनिवार्य। जैसे किस कार्य को करना जरूरी होता है, किसी भी स्थिति में नहीं टाला जाता, वो क्या कहलाता है? अनिवार्य। जो पीछे चलता हो, पीछे चलता है, जैसे अनुचर, अनुयायी। जैसे छोटे बच्चे होते हैं, अपनी मम्मी के पीछे पीछे घूमते रहते हैं, वो कितना भी मना करो जाएंगे कहाँ पर? मम्मी के पीछे जाएंगे। और बड़, थोड़े बड़े हो जाते हैं, कहाँ चिपक जाते हैं? फोन पर, टीवी पर। अनुयायी जैसे कोई साधु संत गुरु होते हैं, उसके पीछे बहुत सारे अनुसरण करने वाले लोग जो पीछे पीछे चलते हैं, उसे क्या कह देते हैं? अनुयायी या अनुचर। Thank you class.